प्यारे बच्चों आईए अब हम मूल के तालुक से मालूमा थासिल करेंगे अनासिर और मुरकबाद जब केमे तामुलात में हिस्सा लेते हैं तब इनके जोहर और सालमों के दर्मियान तामुल होता है इसलिए इनके जोहर और सालमों के तादाद मालूम होनी चाहिए लेकिन किमे तामुलात करते वक्त जोहर और सालमों के पहमाईश के बज़ाए आसानी से पहमाईश की जा सके ऐसी मिगदार गिन कर लेना आसान होता है इसके लिए मूल का तसवर इस्तेमान होता है मौल माद्दे की ऐसी मिगदार होती है जिसमें माद्दे की गिराम में कम्यत इस माद्दे की सालमी कम्यत की डॉल्टन कीमत के मसावी होती है यह जो मौल है वो ऐसी मिगदार है जिसमें जो माद्दे की गिराम कम्यत है और सालमी कम्यद ये दोनों मसावी होती है जिस तरह ऑक्सिजन की सालमी कम्यद 32 है 32 ग्राम ऑक्सिजन यानि एक मोल ऑक्सिजन होती है पानी की सालमी कम्यद 18 है इसलिए 18 ग्राम पानी यानि एक मोल पानी आईए इसको जापते के जरीए समझते हैं माद्दे की गिराम कम्यत बटे माद्दे की सालमी कम्यत तो नतीजे में हमें माद्दे की मूल की तादाद हासिल होती है मुरकब का एक मूल यानि मुरकब के सालमी कम्यत के बराबर कीमत वाली गिराम में कम्यत होती है